और भाई लोग क्या हाल चाल, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने phonepe ऐप पे अपना ऑटो पे जो है कैंसिल कैसे कर पाओगे, डिलीट कैसे कर पाओगे। अगर आपके phonepe ऐप से ऑटोमेटिक यहां पर पैसा कटता रहता है तो कैसे करके आप इसको बंद कर पाओगे। अगर आपके phonepe ऐप पे कोई यहां पर ऑटो पे जो है इनेबल है तो कैसे आप उसको डिलीट कर पाओगे, क्योंकि अगर आपके phonepe ऐप से ऑटोमेटिक यहां पर पैसा कट रहा है, कभी आपने कहीं पर यहां पर ऑटो पे जो है सेट किया था और वो जो है अभी सेट है, तो कैसे करके आपको बंद करना होगा, आइए मैं आपको लाइव जो है करके दिखाता हूं। इसके लिए आप एक काम करना, सबसे पहले अपने phonepe ऐप को आप यहां पर अपडेट करके ओपन कर लेना। अब भाई लोग ऐप को ओपन करने के बाद आप एक काम करना, सबसे ऊपर में आपको लोगो मिल जाएगा, यहाँ पर टैप करके आप एक काम करना, नीचे चले आना। नीचे में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा पेमेंट मैनेजमेंट का, इसमें आपको पहला ऑप्शन मिल जाएगा ऑटो पे का, यहाँ पर टैप करना। फिर आपके सामने ऑटो पे का सेक्शन ओपन हो जाएगा। जितना ऑटो पे आपके phonepe ऐप पे इनेबल होगा सारा आपको यहाँ पर मिल जाएगा। जो आपको डिलीट करना है उस पर आप जो है टैप कर देना। उस पर टैप करने के बाद आपका ऑटो पे यहाँ पर ओपन हो जाएगा। आप एक काम करना, आप लोग देख सकते हो हमारा ऑटो पे यहाँ पर एक्टिव है, इस पे हमारा ऑटोमेटिक पैसा कट रहा है। तो अगर आपको उसको स्टॉप करना है, पुश करना है, तो आप यहाँ पर क्लिक करके पुश कर सकते हो। अगर आपको उसको हमेशा के लिए बंद करना है, डिलीट करना है, तो आप एक काम करना, नीचे चले आना। नीचे में आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा डिलीट ऑटो पे का, यहाँ पर टैप करके जस्ट आप यहाँ से कंफर्म पे टैप कर देना। जैसे ही आप यहाँ पर टैप कर दोगे, यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन डालना होगा, तो अपना यूपीआई पिन आप यहाँ पर एंटर कर देना। जैसे ही आप अपना यूपीआई पिन यहाँ पर एंटर कर दोगे, आपका ऑटो पे यहाँ पर सक्सेसफुली रिमूव हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो ऑटो पे डिलीटेड लिख के आ चुका है। अब हमारे phonepe ऐप से ऑटोमेटिक पैसा जो है नहीं कटेगा। ऐसे करके आपको डिलीट करना होगा। मैंने आपको लाइव जो है ऑटो पे डिसेबल करने का प्रोसेस करके दिखा दिया, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है, लोग यहाँ पर अपने phonepe ऐप पे ऑटो पे सेट करके भूल जाते हैं, जिसकी वजह से उनके अकाउंट से पैसा जो है कटता रहता है। तो ऐसे करके आप इसको चेक करके डिसेबल कर दोगे तो पैसा नहीं कटेगा, ठीक है। I hope आप जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो जो है पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। साथ में अगर आपको ऑनलाइन अर्निंग करना है, घर बैठे पैसे कमाने हैं, तो आओ यार हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लो, क्योंकि मैं आपको Telegram Channel पे कई सारे ऑनलाइन अर्निंग के कैशबैक ऑफर जो है देता रहता हूँ। जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो, लिंक आपको इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आपको अर्निंग करना है तो।